आपने आज तक कई अलग अलग तरीके के साप देखे होगे उनके बारे में सुना होगा पड़ा होगा दुनिया में सापों की हजारों प्रजातिया हैं सब जगा पर साप मिलता है सीवाई के, एंटाक्टिका, आइसलेंड, आयरलेंड और ग्रिनलेंड लेकिन हाली में थाइलेंड में साप की एक ऐसी प्रजाति मिली ऐसा साप आपने कभी न देखा होगा ना उसके बारे में सुना होगा इसका नाम है फरी ग्रीन स्नेक, बालो वाला साप ये जो साप मिला है वो करीबन दो फीट लंबा है जिसने ये वीडियो शूट किया है, उनका नाम है शू थाइलेंड के रहने वाले हैं, उनका कहना है कि उनके गर के पीछे उनने ये साप दिखा उनको भी पहले यकिन नहीं हो था कि ऐसा साप भी होता है लेकिन दे साइंस टाइमस की रिपोर्ट के अनुसार ये फरी स्नेक है, जिनको पफट फेस स्नेक भी कहा जाता है ये जनरली पानी वाले इलाखों में खास करके दलदल वाले इलाखों में पाये जाते है और ये बागी सापों की कंपेरिजन में कम जहरीले होते हैं लेकिन सोचने वाली बात यह है कि ऐसे कितने जानवर, ऐसे कितनी प्रजाती, कितनी चीजे है जो दुनिया में exist करती है लेकिन हमने कभी देखी नहीं है हमको उनके बहर में पता नहीं है, इसके उपर आप कहा कहना है क्या क्या कहना है एक तो बच्चों का स्कूल में साइंस का सिलेबस खतम नी हो रहा है और आज कल रोज नए साप नए वाइरस फालाना डीमा का आता जाता है यार तो दर्ती पर क्या क्या है हमको ठीक से पता नहीं है और दुसरे दुनिया खोज ने निकले है अरे कोई साप के बाल काटो यार कूल बनने के चक्कर में फालते में साइंस का सिलेबस बढ़ा रहा है ये